ये है सबसे बड़ा RGS Park और हम इस पार्क को मॉडिफाई करने वाले हैं। तो मेरे भतीजों की आर्मी, ये जो बड़ा सा आरजेएस लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ये बनाया है हमारे दोस्त PlayerMax ने बनाया है, जो कि लगभग चार दिनों में बनकर रेडी हुआ है। लेकिन अब इसे आगे हम बनाएंगे क्योंकि मैक्स भाई ने हमसे कहा है कि इसे मॉडिफाई करके दो। तो चलो इस बिगेस्ट RGS Park को मॉडिफाई करते हैं। भाई जितना टाइम इसे बनाने में लगा है ना, तो अच्छा खासा टाइम इसे मॉडिफाई करने में भी लगने वाला है। चैलेंजिंग काम ये था कि इसमें हम क्या करें। तो मेरे पास सबसे पहला आइडिया आया कि यार इसमें ट्रीज लगाए जाएं, क्योंकि इसका नाम है पार्क एंड पार्क में ट्री नहीं है तो फिर काहे का पार्क भतीजो। तो मैंने ट्री लगाना स्टार्ट कर दिया। वैसे ये इतना बड़ा बड़ा आरजीएस लिखना भी काफी ज्यादा चैलेंजिंग हुआ होगा मैक्स भाई के लिए। अगर आप उनकी वीडियो देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अभी हमने पेड़ लगाना स्टार्ट कर दिया है। सबसे पहला पेड़ इधर लगाते हैं। नाउ अभी हम शुरुआत करते हैं जल्दी जल्दी से इस पूरे पार्क के आसपास पेड़ लगा देते हैं। भाई पेड़ लगाना भी चैलेंजिंग है क्योंकि पेड़ को एडजस्ट करना सबसे बड़ी चीज है। अगर पेड़ एक अच्छे से लाइन में नहीं लगेंगे तो वो अजीब दिख सकते हैं। तो जल्दी से लगाते हैं पेड़। भतीजो ऑलमोस्ट 50% ट्रीज लग चुके हैं। भाई इतने में तो पसीना निकल गया। हमने यहाँ से लेके वहां तक पेड़ लगा दिए हैं, इनफैक्ट वहां से लेके यहाँ तक पेड़ लगा दिए हैं। पेड़ जबकि दूर दूर हैं लेकिन दूर से काफी ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। एंड अभी मुझे आइडिया है क्यों ना हम आरजीएस में भी कुछ पेड़ लगा दें, मतलब कि जो ये लेटर लिखे हैं ना इनके बीच में भी कुछ ट्रीज लगाएंगे। उससे पहले तो हम ये बचा हुआ फिफ्टी परसेंट इसे भी खत्म करते हैं जल्दी से। यहाँ पर भी जल्दी जल्दी पेड़ लगाते हैं। नाउ बस लास्ट ट्री बचा है एंड वो भी हमने लगा दिया। नाउ अभी यहाँ पर पूरे पेड़ लग चुके हैं, पीछे का एरिया मैंने छोड़ दिया है, यहाँ पर पार्किंग वार्किंग बनाएंगे आगे चल के। वेल अभी हम आगे से देखते हैं चल के कि कैसा लग रहा है हमारा RGS Park. नाउ अभी हम आरजेएस के अंदर भी पेड़ लगाने वाले हैं एंड देखते हैं फिर ये कैसे लगते हैं, जिसके लिए मैंने मंगा लिया है फ्लाइंग जेट को। यहाँ पर पेड़ लगाना कोई आसान काम नहीं है क्योंकि मैक्स भाई जब ये बना रहे थे भाई इतनी ज्यादा मिस्टेक्स हो रही थी, इसलिए अगर पेड़ बनाते हुए अगर मैंने पेड़ को इधर उधर मूव किया और धोखे से कोई भी कंटेनर में टच हुआ तो वो कंटेनर हिल जाएगा एंड हमें वापस से शुरू करना पड़ेगा। इसलिए बहुत ज्यादा सतर्क रहना पड़ेगा भतीजो। एंड इतनी ज्यादा सतर्कता मैं बरत रहा हूँ तो थोड़ा सा लाइक वाइक तो कर दो यार। नाउ इस तरफ तो हमने ट्रीज लगा दिए एंड ये देखो शायद ये कंटेनर हिल गया, इसको हम बाद में एडजस्ट करते हैं, लेकिन पेड़ अच्छे खासे लग चुके हैं, बस इस बात की खुशी है मुझको। नाउ अब इस बड़े आर के अंदर भी हम ट्रीज लगा देते हैं। पता नहीं इस आर के अंदर क्या टोटका था, मैं बार बार गिर रहा था, पर फाइनली हमने यहाँ भी ट्रीज लगा दिए हैं। लेकिन मुझे एक बात का डर है कि ये इतना ऊपर है, क्या ये नीचे से दिखेंगे? वेल अभी तो नीचे जाके ही पता करते हैं कि कैसे दिख रहे हैं। एंड बचे हुए जगहों में भी हम ट्रीज लगा देते हैं। वेल ये यार ठीक तो दिख रहे हैं। अभी जो और जगह बची उनमें भी जल्दी जल्दी ट्रीज लगा के एक साथ हम पूरा देखने वाले हैं आरजेएस कैसा दिख रहा है। नाउ अभी इस एरिया में भी लगा देते हैं। अभी आपको शायद ही समझ में ना आए कि हम कहाँ खड़े हैं, पर हम जब नीचे जाएंगे तब आपको लगेगा कि हाँ चाचा ने अच्छा काम किया है। नाउ भतीजो अभी हम एस पे हैं एंड एस पे भी हम लगा देते हैं। जो एस का छोटा सा साइज है उधर भी हम ढेर सारे ट्रीज लगा देते हैं। अभी हम फ्लाइंग जेट से नीचे आ चुके हैं एंड अब देखते हैं कि जो हमने घंटों मेहनत करके ट्रीज लगाए हैं वो कैसे दिख रहे हैं। एंड क्या बात है यार, इतने भी बुरे नहीं दिख रहे हैं, मतलब कि एकदम मस्त दिख रहे हैं। पर एक गलती हो गई मुझसे, वो वाला कंटेनर हिल चुका है। देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, जल्दी से जाके उस कंटेनर को फिक्स कर देते हैं। यही था ना, इसको जल्दी से ठीक कर देते हैं। एंड मुझे लग रहा था ये भाई मैक्स भाई की गलती है, फिर मैंने देखा कि यार सबसे पहले तो ये यहाँ पर कोई स्पेस नहीं थी, फिर मैंने कहा यार ये मुझसे ही हिल गया और मुझे ही नहीं पता चला जब हम ट्रीज लगा रहे थे। क्या यार, कोई ना गाइस, अभी ये शायद ठीक ठाक हो चुका है, इसको थोड़ा सा और एडजस्ट कर देते हैं। एंड अब नीचे चल के देखते हैं कैसा है नजारा। Now finally guys RJS park के आरजेएस लेटर काफी ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। अभी थोड़ा बहुत और मॉडिफाई करते हैं एंड वीडियो को कंप्लीट करते हैं। तो भतीजो रात में आरजेएस कुछ ऐसा दिखता है, तो मैंने कहा क्यों ना इसमें थोड़ा सा और दिमाग लगाया जाए, जिसके लिए मैंने कार्स को यहाँ इसलिए खड़ा कर रहे हैं क्योंकि मैं चाहता हूँ क्यों ना नाइट में हम थोड़ा सा आरजीबी वाला इफेक्ट दे सकें लेटर्स पे। तो जल्दी जल्दी से ये काम भी खत्म करके नीचे चलते हैं। अभी हमने ऊपर कुछ आरजीबी वाला वर्क भी किया है कि शायद वो अंधेरे में दिखे। एक बार हम लोग नाइट करके देखते हैं कि क्या मेरी मेहनत काम लाई है, वरना यार ऐसे भी हमारा RGS Park एकदम से अच्छा लग रहा है ना। अभी नाइट करके देखते हैं क्या होता है। क्या अबे यार आरजीबी मेरी कहाँ गई भाई, मैंने बहुत ज्यादा मेहनत की थी। एक बार यार फ्लाइंग जेट से देखते हैं यार कुछ दिखता है क्या। भाई मैंने घंटों लगा के आरजीबीज लगाई थी, मैंने सोचा ये चमक, अरे यार है ठीक है, आरजीबी चमक रही है। ये देखिए लेटर्स हमारे कैसे चम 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 चमक रहे हैं। हमारी मेहनत काम आई, लेकिन इसे देखने के लिए हमें फ्लाइंग जेट लगेगा। वैसे गाइस ये काफी ज्यादा गजब लग रहा है यार, मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन से भी अच्छा। एंड हम इसे और ज्यादा मॉडिफाई करेंगे इन फ्यूचर। तो भतीजो बताओ मेरी इतनी ज्यादा मेहनत करने के बाद कैसा लग रहा है अब ये पार्क। वैसे आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इंतजार करना मेरा भतीजो।